उधर रिम्स में इलाजरत चारा घोटाला मामले के आरोपी आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तबीयत में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। मधुमेह के कारण लालू यादव की किडनी मात्र 50 प्रतिशत के करीब काम कर रही है। लालू का इलाज कर रहे मेडिसिन विभाग के डॉक्टर डीके झा से लालू के स्वास्थ्य संबंधित बातचीत की सहयोगी सत्यव्रत ने।
घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव रिम्स के पेइंग वार्ड में इलाजरत हैं और पिछले करीब एक साल से लालू प्रसाद यादव का इलाज जो है वो रिम्स के डॉक्टर कर रहे हैं। रिम्स के डॉक्टर डीके झा हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, लालू प्रसाद यादव लंबे समय से मधुमेह के शिकार हैं, शायद यही कारण है कि कई तरह की बीमारियाँ जो हैं वो उन्हें अपने गिरफ्त में ले चुकी हैं।
हाँ, उनको लंबे समय से है, उनको 25 साल से मधुमेह है और बहुत पुराना मधुमेह हो जाता है तो किडनी पर असर पड़ जाता है, उसी के चलते इसको डायबिटिक नेफ्रोपैथी कहते हैं और किडनी उनका 50 परसेंट काम कर रहा है। इस बात पे तो कई बार चर्चा हो चुकी है।
अच्छा, लगातार इधर हाल के समय से देखा जा रहा है कि उनके जो स्वास्थ्य है उसमें उतार चढ़ाव हो रहा है, कभी बीपी नॉर्मल है।
नहीं, उनका चूँकि क्रॉनिक किडनी डिजीज और डायबिटिक पेशेंट और एज, तो उनका जो इम्यूनिटी है कम है, तो एक साल में छः बार इन्फेक्शन हुआ तो वो खतरा हमेशा बना ही रहता है इन्फेक्शन का। वो तो सब हर डायबिटिक पेशेंट को और क्रॉनिक किडनी डिजीज में इम्यूनिटी कम हो जाता है तो इन्फेक्शन का खतरा हमेशा रहता ही है। इस हर डायबिटिक और क्रॉनिक किडनी डिजीज पेशेंट के लिए ये एप्लीकेबल है।
सर, शनिवार के दिन जो भी राजद के नेता मुलाकात करने आते हैं, तेजस्वी भी आए थे लास्ट टाइम मुलाकात करने, उन्होंने भी कहा था कि लालू प्रसाद यादव की बेहतर चिकित्सा की ज़रूरत है और उन्हें किसी दूसरे बड़े संस्थान में भेजा जाए। क्या आप इलाज कर रहे हैं, आपको लगता है ऐसा कि किसी बड़े संस्थान भेजा जाए?
जो उनका दवाई वगैरह से चल रहा है इलाज, वो सब करीब करीब पूरे दुनिया में इसी तरह से चलता है। जो बेस्ट पॉसिबल मेडिसिन है वो हम लोग सेलेक्ट करके दे रहे हैं। ऐसा कुछ अकस्मात हो जाएगा अगर कभी और जो इस तरह का जो कि यहाँ नहीं संभव है तो हम लोग भेजेंगे या जो जरूरी समझेंगे, या वो अगर एक्सप्रेस करें खुद कि हम जाना चाहते हैं एक बार हायर सेंटर, तो हम लोग उस पर विचार करेंगे। और बाकी कौन क्या कहता है वो उसको हम लोग बहुत तवज्जो नहीं देते।
अच्छा, मुंबई के जो डॉक्टर हैं, कार्डियक डॉक्टर, चूंकि लालू प्रसाद यादव का वाल्व चेंज हो चुका है, तो आप लोग भी लगातार उनके कांटेक्ट में हैं?
हाँ, उनके संपर्क में हम लोग रहते हैं, उनको बीच बीच में हम लोग फीडबैक देते हैं। जो इनके जो वहाँ पे कार्डियोलॉजिस्ट जो इनका ऑपरेशन किए थे और कार्डियक सर्जन और डायबिटोलॉजिस्ट, उनके संपर्क में हम लोग रहते हैं और एक म्यूचुअल फीडबैक हम लोग देते रहते हैं और उन लोगों से भी सलाह लेते हैं। उनकी भी राय है कि जो संभव है वो किया जा रहा है।
अभी आप तुरंत लालू यादव जी का जांच करके आ रहे हैं, अभी कैसी स्थिति है?
ठीक है, स्टेबल।
स्टेबल है, एकदम स्टेबल।
जो भी रूटीन जांच होता है, ब्लड शुगर, ब्लड,
हाँ अभी स्टेबल चल रहे हैं, जो है बीमारी तो दवाई ववाई चल ही रहा है, लेकिन स्टेबल।
तो ये लालू प्रसाद यादव के डॉक्टर थे डॉक्टर डी के झा, जो कि लगातार पिछले करीब एक वर्षों से लालू प्रसाद यादव का इलाज कर रहे हैं। और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि लालू प्रसाद यादव चूंकि मधुमेह के रोगी हैं और यही कारण है कि लालू प्रसाद यादव लंबे समय से मधुमेह के रोगी होने के कारण कई तरह की बीमारियों से ग्रसित हैं। सहयोगी राजेश के साथ सत्यव्रत किरण, News11, Ranchi.